वेलकम माई डियर एट क्लास टूडेंट्स बेटा आपा बोर्ड दे पेप्रा लई त्यारी शुरू किती होई सी ते कई चैप्टर्स आपा कंप्लीट कार चुक्कियां अज आपा चैप्टर शुरू कार रहे हैं जी दे वन वन माक्स वाले कोश्चन्स आपा कंप्लीट करां नमबर वन है गा तिन अनुपात चार दा प्रतिशत परसंटेज ओफ थ्री रेशो फोर ता बेटा जी कोई मर्जी परसंटेज आजवे जी में थे ता थ्री रेशो फोर है कोई मर्जी आजवे तुसी इसनों सॉल्व कीमे करने रेशो नों बटियांच लिखने मल्टीप्ल क्योंकि परसंटेज दा मतलब की हुन दा आउट ओफ हंडड वैल्यू ठीक है जी ता एनू कैंसल करो जेड़े स्टेबल ते हुन दा चार दे पहाड़े ते सो अंध है पच्ची चोका सो ता उपर उपर आपने कोल किनने बचे पच्ची ते तिन तैदा अंसर आउगा बच दूसरा कोशन है किसे स्कूल विच आठसो विद्यार्थियां विच्चों पांसो कुढियां ने ते बाकी मुंडे ने मुंडे अते कुढियां दा अनुपात की है इन श्कूल आउट ओफ एट हंड़ स्टूदेंट्स देर वर फाइव हंड़ गर्ल्स और रिमेनिंग आर अपनों हुण ए रिमेनिंग जड़े ने बोईज ओ पता करने पहांगे देखो टोटल वच्चे हैगे ने आठसो ओधे विच्चों गर्ल्स हैगे आने पांसो ता बोईज किनने होंगे बेटा माइनस करके पता करलो तिन सो हुण ए दे विच आपने त्यान रखना हुंदा इस सम दे विच जीदी रेशो जीदे नाल पुछी है उनों ओसे रो दे विच रख देया जी में मुंडिया दी कुडिया नाल रेशो पुछी है ता पहलना आप मुंडिया दी संख्या ही रखांगे ठीक है जे स्टेटमेंट दे विच केहा हुंदा कुडिया दी मुंडिया नाल रेशो बता करो तो आपकोडियां दी संख्या नू पहला रख दे ठीक है जी हुन देखो बेटा पिशलियां दो जीरोज पिशलियां दो जीरोज नाल कट गिया ते आंसर आगे आपना थ्री रेशो फाइब यानिकी सेकिंड ओप्षन हुन जे तो सी गलती नाल पहला मु जेडी गल पहला लिखी हुन दिया बेटा उसनू ही अपना पहला लिखना हुन दै जेडी पहला कुछ ची है ठीक है जी नेक्स्ट देखो चार मेंगन 3.50 रुपे विच खरिदे गए आते चार रुपे विच बेचे गए साध्य तिन रुपे मान लो ठीक है इस सोद्धे विच लाव जहानी किन्ना होवेगा 4 ब्रिंजल्स आर बाट 4 रुपीज 3.5 और सोल्ड 4 रुपीज 4 फाइंड दा प्रॉफिट और लॉस इन दिस ता पहलना बेटा ये चेक करो के प्रॉफिट होया के लॉस होया खरीदे सीगे उन्हें तिन पॉइंट पांच जीरो दे जीरो में तान लाई है को कि पैसे आंदे विच आप डबल धीजिटी लिख दिया हना थोड़ा आपने कंफ़टेबल रहें दा माइंड नो चार पे विच ओने वेच चे ने ता जेड़ा सेल प्राइज है वह जाद है ते जेड़ी कॉस्ट प्राइज है वह कट है ता बेटा आपनू हो रहे है प्रॉफिट लाब होया त्ळाब किन्ना होया है जीरो चो जीरो गई जीरो समराथ करके चुक्ग के आज ता सबनू अगला देखो, 2000 रुपए ते 6% दारनाल, 2 साल दा सदारन व्याज, सिंपल इंट्रस्ट पुछे हैं, बेटा, P पता है थो नू, रेट पता है, एंड टाइम पता है, ता सिंपल इंट्रस्ट दा फॉर्मूला की हुन दा है, P मल्टिप्लाई R मल्टिप्लाई T ओवर 100, ता P हैगा 2000, R हैगा 6, अपने कोले समा हैगा 2 साल दा, बटे हैगा 100, 2 0 आ नाल, 2 0 आ काट किया, बाकीनों मल्टिप्लाई कर लो, 6 दुनी, 12, 12 दुना, 24, 24 दिन आलो वली 0 जो जड़ी छड़ी भी है, ठीक है, ताइदा अंसर आजूगा 240 रुपए, ठीक है बटा जी, next देखो, on which of the following profit percent or loss percent is calculated, ता केड़े मुल्लते, एंदे अपन लाब प्रतिशद याँ हान्नी प्रतिशद दि गन्ना कर देया, ता बटा ये विच गन्फ्यूस हों भी लोडनी प्रॉफिट दा हैगा, ता प्रॉफिट लिख देयों, ओवर दोन्ने फॉर्मूलियां चीकी लिख देयों CP, इंटू की हुन दा हंडर्ड, ता दोन्नों वैल्यूस केड़े मुल्लते अपना गन्ना कर देया, CP, यानि की cost price थे, खरीद मुल्लते, ठीक है, ते जीड़ा इस ठीक है बटा, चलो देख दिया अगला, अच्छा लओ, जेडी मथवन गाल पहला हूनी दसके हटियां, ओही अगली फिलाप्च आगी, डैश दी गन्ना, हमेशा अंकित मुल्ते किती जान दिया, ता की दी गन्ना बटा, क्टॉत्ती दी, डिसकाउंट दी, डिसकाउंट, ओथे स्पैलिंग पूरे नहीं आ रहे हैं, ठीक है, ते अग्गे देखो, उसे सैवंथ चे बुच्छ है, फॉर्मूला पूरा करना है अपा, विजे खरीद मूल देवीचे लाब जोड दन्या था की बन जन्दा, जिनने दी चीज खरीद ते ओधे थे अपा कुछ प्रॉफिट लितता, ते ओनों वेच था, ता एसपी ओ याओगी बटे, ठीक है, ता एदेच की याओगा उरे, एसपी, यानि की वेच मूल, जदों भी लाब हो रहा हुंदा है बच्चे, ओहो, जदों आपा वेच मूल कड़ देयां, ता लाब ह मेशा खरीद मूल दे विच्च जोड़ता हुंदा, जदों हान्नी होरी हुंदी है, ओधूं आपा वेच मूल कड़ना है, ता खरीद मूल दे विच्च हान्नी कटाउनी पेंदी हुंदी है, ठीक है, पाग द्वारा कित्ती गई, दो राशियां दी तुलनानू, जदों अगला सिंपल इंट्रस्ट दा फॉर्मूला पूरा करने, पी इंटू आर इंटू, टी ओवर हंड़, ठीक है, बेटा इनना बता लाग गया, नेक्स देख दियां, हाँ जी, नॉमा कोश्चन आपका कार लिया, दसवा देखो, केंदे जेड़ा 55% है, उन्हों आपका कीदे बटे 4 लिख साग दियां, तो ये मत्तब कीस तरह दा कोश्चन है, आपकाने 55% नू पिन रूप च बदलने, ठीक है, 55% नू पहला पिन निच्की में लिखांगे, 55 तरबटे 100, केडे पहाड़ेते काट देने, 55 पहाड़ेते, 55 ये पहाड़ेते, 55, 55, 54, 100, ता ये थे किनना आंसर पर या जाओगा, 3, ठीक है, नेक्स्ट हैगा, 6 किल्लो मिटर दा, 600 मिटर दाल अनुपात, इक अनुपात 100 हुंता है, ये अपने सही या गल्त दसने, येनों साल्ब करना पूँगा, 6 किल्लो मिटर दे, 600 मीटर, शब्तो पहली झाल एना दी जडियर यूनिट है, वह सेम नहीं हैंगी, पहला तुस् courना दी यूनिट सेम करना है, एक किल्लो मिटर दे, विच किन्ने मिटर हुं देने, 1,000 मिटर, ता तुसी ये दे, 6 किल्लो मिटर दे 6000 मिटर बनाले पिष्णियां 2-0-0-2-0 कट गिया साथ ते जड़ा 6 है उहो 6 दे पहाड़े ते कट गिए ता अपने कोल सिर्फ 10 नुपात 1 का हुगा इने क्या 11 नुपात 100 हुंद है ता की हो गया है रॉंग है नेक्स्ट इक पिन्न नू प्रतिशत अते प्रतिशत नू पिन्न वीच बदलिया जा सकदा है fraction can be converted into percentage and vice versa ता बच्ची अपने इस स्वाल दे विच 75 प्रतिशत नू पिन्न च बदलिया ता पिन्न दा प्रतिशत केडे स्वाल च बना यासी पहले च हांजी यहे true है ATM दा जड़ा आर्थ है automated teller machine होंदा है हांजी एहे सही है 25 प्रतिशत दा दशमलव नी रूपन उन 25 प्रतिशत नू अपन दशमलव च लिखना है ता पहलना 25 प्रतिशत नू पिन्न च लिखना है 25 बटे 100 हार्च किन या जीरुआने 2 ता ओहो दो अक्खना तो पहलना लगण गया decimal जड़ा है दो अक्खना तो पहलना लगऊँगा इन्हें 2.5 के है ता ए हो जुगा बेटा जी wrong next हैगा GST जड़ा आर्थ है वस्तु अते सेवा कार है हां जी बेटा एदा नाम होंदा है goods and service tax ठीक है वस्तु अते सेवा कार एहे सही है next देख दे हां जी हां जी next आगे बेटे आपने को ले चैप्टर अच्छा एक मिंडूस तो पहलना में दास्दा उरे एने एक्ट लिख्या होया एहे tax चलो next जड़े चैप्टर ने बेटा algebraic identities chapter नमबर 8 ते mansuration chapter नमबर 9 एदे विच बेटा देखो 1-1 marks वाले question पहला फिलाप्स दित्तिया हुई है the formula to calculate the perimeter of square वर्ग दा परिमाप पता करन दा सुत्तर त एथे सिरफ आप formula ही लिखना है 4 into side यानि की 4 गुणा पुजा परिमाप पुच्छिया ठीक है जी the formula to calculate the area of circle चक्कर दा खेतरफाल पता करन दा की formula होंद क्योंद है अग लहेगा 1 ml किन्ने centimeter cube दे बराबर होंद है 1 ठीक है next if the side of a cube is doubled the volume of the cube will become dash times जे इक कनदी पुजानों दुग्णा कर दिये ता होदा आतन किन्ने गुणा हो जुगा तो सब्सक्राइब करने कोई रट्टा नी लौना को याद नी करना तुसी चोटी साइड लैलो थीक है तुसी वन लैलो साइड जडी क्यूब दी ओधा वॉलियूम कर्ड़ू तब वन दा क्यूब कीनना हुंदा है वन फिर तुसी उन्हों डबल करतो थीक है वन न तो सोखी जी चीज बनाओ एदा क्यूब तुसी करोंगे कि ना जुगा चौकम चौकी सोडा सोडा चौका चौंट तर बेटा आठ तो जेड़ा तो अड़ा वॉलियूम सी ओ चौंट हो गया तर आठ दा पहाड़ा पड़ो चौंट कित्थे ओंदा है आठो आठी चौंट तर यह 8 गुणा हो जाओगा एट टाइम्स हो जुगा ठीक है जी समझा गया नेक्स्ट हाँ जी नेक्स्ट कोश्चन दे विच है तो टोटल सर्फिस एरिया ओफ क्यूब हैविंग अ साइड ओफ लेंथ 3 सेंटीमिटर ता अपने को लेपु जादी जड़ी साइड है ओ 3 सेंट सेंटीमिटर है ते आपनों पुछे काण दी कुल सता दा खेतरफल ता बेटा जड़ी टोटल सर्फिस एरिया हुंद है क्यूब दा फॉर्मूला याद करो ओ हुंद है 6 इंटु ए स्केर यानिकी 6 गुणा पुजा दा स्केर ता पुजा किन दित्ती हो यह तिन ओदा स्केर लिख लिया है तिन स्केर किन दा हुंदी जी 9 ता 9 छीक चुरंजा सेंटीमीटर स्केरन देथें किन आ जुगा 54 अगला अपका ने आपा सिरफ पूरा करना है, ठान में गुणा 102 लिखिया है, ठान में नोट उसी की लिखोंगे बेटा, 100-2, ते 102 नोट की लिखोंगे, 100-2, ठीक है, नेक्स्ट हैगा आपाइना चों सही विकलप चुनने है, mcqs आगे मतलब, perimeter of rectangle is, आयत दा परिमाप, ता जेडा बेटा आयत हुनदा है, ठीक है, ओधे विच टू टाइम्स लेंथ आंदिया है, टू टाइम्स ब्रेट आंदिया है, ते फार्मूला बनदा है, दो गुणा length प्लस breadth, दो गुणा लंबाई जोड चुड़ाई, अगला कोश्चन है, अपने को ले, area of trapezium, हाँ जी, area of trapezium, whose parallel sides are A and B, and distance between them is H, ता फार्मूला ही पुछ रहे है, बेटा, सामलांब चतर पुछ दा खितर फाल पुछ रहे है, तो उन्दा एक बटे दो, गुणा समानतर पुजामा दा जोड, गुणा उचाई, हुन समानतर पुजामा अपनोंने A प्लस भी देती है, ता ए देख लो कित्थे लिख्या हुए, ए हैगा second option, ठीक है बच्चे, अगला है गा expression, 4x² y is a, वियंजग है जेड़ा, 4x² y हो की है, तो पेटा एदे विची सिर्फ एक कोई टर्म है, एक सिंगल टर्म है, ता है एक पदी है, मनौमियल है, ठीक है जी, एक पदी मनौमियल, next question है, the product of expressions, अपने न दोना रखमा दी गुणा करनी है, 3xy² दी, multiply की दे नल करनी है, 5xy² ना, ता बेटा पहला ता गिंती वाले अखर दी, गिंती वाले अखर ना गुणा करलो, पांजती है, 15 विद नेगटिव्स आई, x दी पावर इत्थे वी 1 है, ते x दी पावर इत्थे वी 1 है, base सेम, बचाले गुणा ता पावरा होगी है, plus, same बेटा इत्थे, base सेम, multiply दा sign, पावरा होगी है, plus, तर देख लो कित्ते लिख्या हुया है अ Ad पंदरा एक्स स्केयर वाई दी चार एहगा भी आप्शन जी फेर अगले चोने के है पी प्लस कियो हुद देख के पी माइनस क्यों साइड्ज ओफ ट्रेंगल ने एरिया ओफ ट्रेंगल ने एरिया ओफर रिक्टेंगल की होगा लंबाई गुणा चुड़ाई तो जिस तरह दी भी थो नुष दित्तिया लंबाई चुड़ाई ओनू उसे टांग नाल लिख दो तो पी प्लस क्यों पी माइनस क्यों अपनु आप्शनाच कोई नहीं दिख रहे हां एदा मतलब इस फार्मूले नू खोल लिया होया है पी प्लस क्यों पी माइनस क्यों दा फार्मूला की दा बनदा हूं दा है पी स्केर माइनस क्या हूं स्केर ता केड़ी आप्शन आगी सी आप्शन ठीक है नेक्स दे विचोने अपनू पुछे कि सम करो जोड करो की दा जोड करो तिन एक्स माइनस एक मिट में आप्शना दे उपर ना लिखा इदर लिख दें आपा तिन एकस माइनस दो वाई ते चार एकस प्लस दो वाई दा अपा नू जोड करनू के है ता मैं आते दिधां ते जोड पा लिया हून लाइक टर्म्स नू नेडे लिखो लाइक टर्म मतलब जीदे कोल एकस एकस है उनू नाल नाल ठीक है समान पदा नू कठे करना केने हुन ने या उन समान पदने जडे उनू ता जोड कटो वी हो सकद है बिटा तिन एकस दे विचे चार एकस आपा जोड दांगे किन्ने एकस बनगे साथ एकस प्लस दा दो वाई यह माइनस दा दो वाई यह है कैंसल होगे ता अपने को आंसर आगया c option true false शुरू होगे in the expression 7x-3y the coefficient of y is 3 तो उन्हें के है विचे y दा गुणांक तिन है तो गुणांक दा मतलब की होंदा है बच्चे coefficient दा मतलब की होंदा है कि जेडा ओस अक्खर दे नाल गुणा हो रहे है जो अपनों पुछे आपना वाई कित्थे एक रख्या हो रहे है तो ओधे नाल गुणां की हो रहे है गुणां हो रहे है माइनस दा तिन इन्हें के है तिन तो एह हो गया गलत एवरी स्केयर इज रॉम्बस उन्हों स्केयर है बेटा की ये दे विच रॉम्बस दिया क्वालिटीज है गया ने आल साइड्स इक्वल येस डाइगनल इक दूसरे नो बाइसेक्ट कर देने 90 डिग्री ते कर देने येस ठीक है समने वाले अंगल इक्वल ने येस ता हरे एक स्केयर जड़ी है ओहो रॉम्बस है बट बेटे अपा हरे एक रॉम्बस नो स्केयर नहीं कह सकते ठीक है जी क्यों क्योंकि ओधे अंगल 90 नहीं हुन दे ता ए वाला जड़ा है ओप्शन हो ट्रू है नेक्स देखो हांजी अगला हैगा the product of monomial and a binomial इसे binomial इक पदी अते दो पदी दी गुणा हमेशा दो पदी हुन दिये तो इनू भी रट्टालों दी लोडनी तुसी बार एक कक्खर लिखो अंदर ब्रैकेट चे कोई भी दो अक्खर आप दे कोड़ों लिखलो दो पदी ठ परोवी ना बसोच्चो इनू multiply करोंगे एक टर्मा हुगी इननू multiply करोंगे एक टर्मा हुगी मतलब दो पदी या मणगिया हांजी फिरेने केहासी एक पदी याते दो पदी यादी गुणा दो पदी हुन दिये सही तिन एक्स वाई नू जीरो ना multiply करांगे ता किनना अंसर ओना चाहिए जीरो एने लिखिया है तिन एक्स वाई ता एह है किया है फॉल्स ठीके बेटा हले मिन्हों लगदा है वीडियो थोड़े मिंटा दियो हुई है अपपा अगला चैप्टर भी कार लेने है अगला चैप्टर हैगा powers and exponents सौख़ई है चैप्टर जिननू आपका अतना दे जड़े नियम ने और याद ने उदे लिता सौख़ई है देखो ए दी पावर एम है इंटू ए दी पावर एन है की दे बराबर होगी देखो बेस बराबर बचाले गुना दा साइन ता पावरा की हुन दिया ने जी प्लस उन देख देए अपपा थोड़ा जूम करके प्लस की देच लिख्या हुया फर्स्ट ऑप्शन देविज ठी अगला है गा मल्टिप्लिकेटिव इनवर्स कड़न है अपपा फाइव दी पावर माइनस टू दा ता एस सामदे विच्चे बेटा कई बच्चे कन्फ्यूज बहुत हुन देरे क्यों क्योंकि आपपा ने पहले चैप्टर चे मल्टिप्लिकेटिव इनवर्स सिख लिया ग बेस्ट तरीक का दास दिया देखो रखम है गिया फाइव दी माइनस टू आंसर जेडे है गे नेहों पावरांच नहीं है गे ता पहला अपना फर्ज किया एद यामी पावरां हटाओ माइनस दो ता आपपा खोल नी सागदे थीक है ता पावर न दी पॉजटिव कर लिया पावर पॉजटिव होगी एदा अंसर की आया इक बटे पच्ची पांच दा स्केर पच्ची हुण बेटा इस रखम दा गुणातमक उल्टा ता पल लिक साग दिया ना इक बटे पच्ची दा गुणातमक उल्टा की हुन दै पच्ची ठीक है नेक्स्ट देखो फाइंड द दा वैल्यो ओफ टूदी पावर है गिया जी माइनस फाइव इंटू टूदी पावर है गिया शिक्स बेस इक्वल बचाले मल्टिप्लाइ दा साइन ता पावरा की हुन गिया प्लास हुन छे प्लास दै, पांच माइनस दै होगा ता माइनस निशान नी वड़े अखर दी ता एदा अंसर आ जुगा 2 दी पावर 1, means 2, अगले ची भी अपपा पावरां दा रूल लगाने, पावर दे उपपर इक पावर है, ता ए पावरां मल्टिपलाई हो जान दियाने, दिखो अपपा ए रूल किता होया, x दी पावर, m दी पावर, n, n लिखिये नू, ए इक्वल होंदा है, x दी पावर, m इन्टू, n, ता चारती ये किन्ना हो गया बेटा, 12, तो एदा उप्शन गेड़ा आ गया, b, next, बहुत सौखा कोशन है, मुल्ल पता करने है, जदो भी बेटा, किसे भी बेज दी पावर, 0 होंदिया है, ता ओधा अंसर होंदा है, 1, तो एदा अं बेटा, जए इवन पावर होंदिया है, मतलब जिस्त का आतोंदिया है, दो दे पहाड़े ते जानवाली का आतोंदिया है, तो एदा अंसर हमेशा प्लस वन होगा, जए माइनस वन दी जड़ी पावर है, वो ओड होंदिया है, यानि कि टांक आंदिया है, तो एदा अंसर ह मेशा माइनस वन होगा तहीदा अंसर किनना है माइनस वन क्योंकि तेही किया एक टांक संख्या next question most important है क्योंकि आप पाइदे बीच मोस्टली गलती गार देया 100 दी पावर 0, 2 दी पावर 0, 5 दी पावर 0 तु सिक्षी करोंगे नहीं तो बच्ची लिख्या होंगे क्यों बच्चे का तामले नियम कित थे गए 100 दी पावर 0 दा मतलब 1, 2 दी पावर 0 दा मतलब 1, 5 दी पावर 0 दा मतलब 1 ता 1 प्लस 1 प्लस 1 किनना हो गया 3 ठीक है जी समझा आगया next अगले दे बिच बेटा सारे 2 ने अधा आरजेडे ने गुणा दी निशाननी है ता पावरा नों प्लस कार दो ता 2 दी पावर किननी बांजोगी 2 प्लस 1 प्लस 5 यानिकी 2 दी पावर 2 तेक 3, 3 ते 5, 8 उन एने ता 2 दी पावर 8 लिख्या निकी ते खोल्या होया है दो दी पावर 5 यानिकी 2 दी पावर 6 यानिकी 2 दी पावर 8 खोल्या होया है क्योंकि चौत्थी ओप्शन ता नान ओफ दीज है अच्छा माइड जो फेर कंफ्यूजन आ जान दी है पिकिते नान ओफ दीज ना होवे ता यनू फेर जैक कर लो चौन तकता अपा पॉँची गएसी दो दी पावर 6 ता दो दी पावर 6 यानू अपा आठन मल्बणा ओनली चार ना होर मल्टिप्लाई करना है गुणा करके देखलो जो कम जो कि 16 हासल एक 6 चोका 24 एक बच्ची अपने मांदी कंफ्यूजन भी ठीक होगी ठीक है जी नेक्स देखो तिन दी पावर तिन नू गुणा गुणा ची देखो किन नीवर लिखे तिन तिन छेत एक साथ तेन एथे लिखे तिन दी पावर आठ ता एक ही हो गया फॉल्स मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स अच्छा इस सम्त्या पत्या आंदी ये इंपोर्टेंट जा साम है हाँ जी एने के मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स अधी पावर माइनस अम दा अधी एम है चलो चेक कर देया मल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स दा मतलब इसे रकम नू अपाँ उल्टा कर देना ठीक है ताही ये ना दी multiply वानना दिया ना multiplicative inverse है उन इस रकम नूँ अपा की एदा लिख सक दिया मीच्चे माइनस दी पावर है बेस उल्टा खर दोंगे पावर का दी हो जूगी प्लास दी हांजी लिख सक दिया ता एदा मतलब एक ही हो गया true अच्छा जेड़ा उपर कोश्चन किता सी फाइव दी पावर माइनस टू ता एदा अगुनात में कुल्ट की आया सी पच्ची आया सी ता फिर इत्थे वी गाले सही है के फाइव दी पावर टू लगा लो फाइव दी पावर टू इक्वल टू वान आऊगा हान जी आऊगा क्योंके माइनस टू प्लस टू जीरो होगी जीरो दी पावर दा मतलब वन ठीक है समझा गी है गल अगला बेस सेम ने बचाले डिवाइड दी निशानी है ते डिवाइड दी निशानिया ता आंसर की ओना चाहिँ दा सी M-N, एने लिखे प्लास, ता एवी की हो गया, फॉल्स फिलप पर नी आपा तिनदा स्केर किनना हों दाजी, 9, चारदा स्केर, 16, सारे दी पावर किननी है, 0 16, 9 होगे, 25, 25 दी पावर होगी, 0, ता आंसर की ओना आया, 1 ठीक है, नेक्स्ट फेरो से टाइप दा कोश्यन आगया, अपने गोले The value of, अपाने 1 ओवर 5 दी पावर माइनस तो दा मुल्ल गड़न है, ता माइनस पावर ता अपा खोली नी सागदे हों दे 1 बटे 5 दे बेस नू उल्टा कर लो, ता रैसी प्रोक कर लेलो, 5 हो गया, ते पावर जेडी हो प्रासदी हो जोगी, ते दा अंसर की ओना आजूगा, 25 The value of A दी पावर 0 किन्नी होगी बेटा, 1 अगे 3 दी पावर 7, डिवाइड 3 दी पावर 9, ता अपन पता है, बेस बराबर होन, बचाले डिवाइड दा साइन होगी, ता आपा पावरा नू की करना है, माइनस देखो, होने दा अंसर की ओना आउगा, 749 आपा, या मानलो 947 आउगा, आंसर दो आउगा, निशाननी वड़े अक्खर दी लगोगी, ते दा अंसर की ओना तिन दी पावर, माइनस दो ए लिख्याओंगे, तावी सही है, ये तुसी इसनों लिख्याओंगे, एदा तावी सही है, ये तुसी एदा अंसर लिख्याओंगे, एक बटे नों तावी सही है, ठीक है, अगे-अगे अपा आपा आवरा खोल ली गए, ठीक है बटा, इनना समझ आ गया, इस वीडियो द टेक कियर